हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। इस वीडियो में बात करेंगे CS Executive के पेपर नंबर फोर की Chapter Wise Weightage के बारे में। ठीक है, किस तरीके से कौन कौन सा चैप्टर कितने नंबर का एक्सपेक्टेड आ सकता है। और जैसे कि आपको बताया, इंस्टीट्यूट की तरफ से कोई ऑफिशियल वेटेज की अनाउंसमेंट नहीं करी गई है। ये जो एक्चुअली में वेटेज है, मैं आपको जो दिसंबर 23 के एग्ज़ाम और पिछला जो भी मेरा एक्सपीरियंस है, 10 से 12 साल हो गए हैं मुझे पढ़ाते हुए, CS Executive के अकाउंट्स को पढ़ाते हुए, उसके बेस्ड अपॉन मैं आपको ये वेटेज जो है बताने वाला हूँ। ठीक है, और जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। ठीक है, और CS Executive क्लासेस बाय करना चाहते हो, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे high quality video lecture available है, बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो देखिए, अगर हम बात करें, मैं आपको पहले ही कह दिए कह देता हूँ कि हमारी जो ये वेटेज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये एक्सपेक्टेड है। आप मान के चलिए कि मोस्टली आपकी ये एग्ज़ाम में ऐसे ही रहेगा, रहता है हमेशा ही। ठीक है, तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें सेक्शन ए की कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की 60 मार्क्स का, इसमें जो शेयर कैपिटल है, शेयर कैपिटल का क्वेश्चन आपको 5 से 15 नंबर का आ सकता है। देखिए, इस बार शेयर कैपिटल का दिसंबर 23 में आ गया है, तो मान के चलिए जून 24 के एग्जाम में आपको शेयर कैपिटल का क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन आएगा 4 से 5 नंबर का मैक्सिमम। ठीक है, डिबेंचर की अगर हम बात करें, डिबेंचर का भी आपको 5 से 10 नंबर का आएगा, आपको इसमें अमेंडमेंट है, ठीक है, तो वो जरूर करके जाइएगा, उसका वीडियो भी मैंने बना रखा है अमेंडमेंट्स का CAFM की, वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसलिए 5 से 10 नंबर का डिबेंचर का आ सकता है। बायबैक और रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर दोनों में से एक क्वेश्चन आपको आ सकता है, छोटा क्वेश्चन आ सकता है 5 या 10 नंबर का। Underwriting, ESOP, bonus and right share, इनमें से आपको तीनों में से सिर्फ एक क्वेश्चन आने के चांस है, क्योंकि बहुत छोटे छोटे से चैप्टर हैं। ठीक है, तीनों में से एक क्वेश्चन आपको 5 नंबर का आ सकता है। कैश फ्लो और रेशो या डैम श्योर होता है कि दोनों के दोनों चैप्टर आएंगे, इसमें से एक क्वेश्चन आपको मान के चलिए कैश फ्लो का इस बार लॉन्ग क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। जी हाँ, जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन होगा, वेरी फर्स्ट क्वेश्चन होगा कंपलसरी वाला, वो पूरी उम्मीद है वो कैश फ्लो का लॉन्ग क्वेश्चन इस बार आने वाला है। रेशियो का आपको 5 नंबर का, 6 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, मोस्ट ऑफली चांस है। कंसोलिडेशन हमारा डैम श्योर होता है, स्टैंप लगी हुई है कि हमेशा 10 नंबर का, मतलब 8 9 10 जितने नंबर का भी लॉन्ग क्वेश्चन आएगा वो आएगा ही आएगा एग्जाम में, आपको डैम श्योर है। उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये 3 चैप्टरों में कश्मकश चलेगी, तीनों में से एक चैप्टर जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आएगा वो 3 चैप्टर में से एक चैप्टर में एक चैप्टर आएगा, या तो फिर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट आने वाला है, या तो फिर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट आने वाला है, लॉन्ग क्वेश्चन जो वेरी फर्स्ट आएगा। नंबर दो कैश फ्लो आ सकता है। इन दोनों में से एक आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, कैश फ्लो या फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। शेयर कैपिटल की संभावनाएं बहुत कम हैं इस बार, ठीक है। तो डिबेंचर का भी हो सकता है, ठीक है। मोस्ट ऑफली 99.99% चांसेस किसके हैं, कैश फ्लो और financial statement, but financial statement की ज़्यादा प्रायोरिटी है, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा किसका, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की वेटेज हो गई, चैप्टर वाइज प्रोस्पेक्टिव इतने मार्क्स का एग्जाम आ सकता है, क्वेश्चन आ सकता है। अब बात करते हैं एफएम की। एफएम का यूनिट आपको पता है चालीस नंबर का है। एफएम में अगर हम बात करें, लीवरेज छोटा सा क्वेश्चन है, इसमें पाँच नंबर का तो पक्का आएगा, दस तक का, दस तक आने के चांसेस कम होते हैं वैसे। डिविडेंड पॉलिसी चार या पाँच नंबर का छोटा क्वेश्चन प्रैक्टिकल आएगा। ये तीन चैप्टर तीनों के तीनों बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपको करके जाने हैं। ये जो लॉन्ग क्वेश्चन जैसे इस बार वर्किंग कैपिटल का आया था दिसंबर ट्वेंटी थ्री में, अब मान के चलिए इन तीनों में से अगर अगर बीस नंबर का क्वेश्चन आया, अगर बीस नंबर का क्वेश्चन आया जून चौबीस में, तो आप लिख के ले लीजिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल या कैपिटल बजटिंग। पहले चांस है कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, जो weighted average cost of capital का क्वेश्चन होता है वो आने के चांसेस हैं, या फिर कैपिटल बजटिंग का लॉन्ग क्वेश्चन बारह या पंद्रह नंबर का आएगा, बीस नंबर का नहीं, बारह या पंद्रह नंबर का आएगा, ठीक है, बीस तक भी जा सकता है, ठीक है। वर्किंग कैपिटल इस बार टुटमे टुटमे आएगा, इन्वेंट्री मैनेजमेंट में आ सकता है, इस बार आने के चांस कम है, बट आप फिर भी लॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू चल के पेपर पेपर करके चलना, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं मार्जिनल कॉस्टिंग, मार्जिनल कॉस्टिंग का भी जैसे ही कंसोलिडेशन डैम श्योर होता है वैसे ही मार्जिनल कॉस्टिंग भी डैम श्योर है, पाँच से सात आठ दस जितने का भी, मतलब पाँच के आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। कैपिटल स्ट्रक्चर का थ्योरी क्वेश्चन आने के चांसेस होंगे। मतलब आप कुल मिला के मान के चलिए CAFM के पूरे, अगर मैं सिलेबस की बात करूं, उसमें से जो डैम श्योर वाले चैप्टर होते हैं, cash flow, cash flow, ratio, share capital का एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कंसोलिडेशन का लॉन्ग क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है, मार्जिनल कॉस्टिंग का आएगा ही आएगा, और वर्किंग कैपिटल में से दस से बीस नंबर तक का आ सकता है। ये डैम श्योर होते हैं, इनमें से एग्जाम हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा, ठीक है बच्चों। तो ये इस तरीके से एग्जाम की वेटेज बन सकती है, ठीक है। चैप्टर वाइज आपको ये बहुत ही, आप मान के चलिए यही रहने वाली है, ठीक है। तो आप इसी अकॉर्डिंगली आप अपना पेपर तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे साथ रेगुलर जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और क्लासेस बाय करने के लिए डे टू डे आपको डेली और रूटीन और गाइड गाइडेंस खास करके दी जाएगी आपको, ठीक है, प्रिपरेशन के लिए, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के लिए, ठीक है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू. चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना मत भूलिएगा। Thank you.